कपील नगर पुलिस थाना अंतरकत आने वाले आवडे नगर परिसर में शैलेज देश भ्रतार नामक गुंडे के फत्तर से कुचल कर हत्या कर दी गई है कपील नगर पुलिस ने संदे के आधार पर एक व्यक्ति को हिरासत में आगे की जाज चल रही है शेहर में अपरादी ग्राफ दिन बदिन बढ़ रहा है दकैती, चोरी, लूट मार, हत्याओ का सलसला बदस्तोर चारी है इस श्रंकला में कपिल नगर थाना अंतरगत आने वाले आवडे नगर परीसर में कुख्याद गुंडा शेलेश देश ब्रतार नामक गुंडे की किसी अग्याद आरोपी ने पत्तर से कुचल कर हत्या कर दी दर्श को हम आपको मृतक के दृश्य साफ नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि इससे आप विछलित हो सकते हैं हत्या का कारण क्या है इसकी जांच कपिल नगर पुलिस कर रही है अब तक कपिल नगर पुलिस ने संदेह की आधार पर एक व्यक्ति को गिरफतार किया है उससे इस हत्याकान के बारे में पुलिस पूचताच कर रही है नाकपुर शहर का अपरादी ग्राफ बढ़ रहा है एक तरफ जन संख्या बढ़ रही है तो दूसरी और अपराद के मामलों में काफी बढ़ोतरी हो रही है मृतक का रिकॉर्ड जब पुलिस ने खंगाला तम मृतक के उपर कई गुना दर्ज होने की खबर है शहर में शांती बनाने के लिए पुलिस अच्छे काम कर रही है तो वही आरोपी बास नहीं आ रहे है कपिल नगर के हद में आज सवाचा साड़ चार के बीच में एक विक्ति की हत्या हुए उसका नाम है सैलेश बालाजी द्रेश बतार वह वर्षे उसका है तीस रहने वाला है नारी रोड का वो तो उसकी अब हत्या हुए तो यह और इसकी कोई अधनियात विक्ति ने उसकी हत्या किये जो उसके परिचित होगा शायद हो तो उसने उसकी हत्या कर दिये ऐसा मालूम पढ़ा है कि दारूपीने के बाद उनके और इसने जो आरूपी ने हैं उसको सर पे पत्थर मार के उसके हत्या की हुई है तो उसे दाफ से उसका मटर हुआ है और जो मृत्तक है उनका हमने क्राइम रकॉर्ड निकाला है तो उसके अंदर अभी आज के तक के चार गुने हैं जिसके उपर एक 302 का गुना है 2008 का जो जर दोनों साथ में उसके बाद यह लोग आये उसके बाद उसने अत्या की गई इसके अभी वो CCTV का फुटेज तो अभी हमने यह नहीं किया है अभी हम कल उसका एक करेंगे क्योंकि अभी इंस्टेटली हमको जैसे के जो करना है जो के पॉसिब अभी हमको अर्जंटली जो अर्जंटनी नग्पुरू